हेलो एवरीवन, वेलकम, नाव वी विल स्टड़ी दा सब्जेक्ट रिसेंट एडवांसेज अफ डियार्टी पार्ट सेकेंड जैसा कि आपको पता है रिसेंट एडवांसेज में अपना अल्ट्रा सोनोग्राफिक टोपिक चल रहा था आज इस लेक्ट्चर में उसी टोपिक को अपन आगे की तरफ कंटिन्यू करेंगे अल्ट्रा सोनोग्राफिक के बारे में लास्ट लेक्चर के अंदर हमने इसके ट्रांसजूसर के टाइप्स के बारे में डिसकस किया था ठीक है या फिर जिनको बोलते है ट्रांसड्यूसर एरे उनके बारे में हमने डीटेल में डिसकस किया था उनका एक शॉर्ट रिविजन कर लेते हैं अपने तीन प्रकार के आपके एरे पाए जाते हैं फर्स्ट, लीनियर, सेकेंड फेजड और थर्ड, एनूलर ठीक है जैसे कि आपको पते हैं कि आपका जो ट्रांसड्यूसर है वो पीजियोईलेक्ट73 एफेक्ट पर वर्क करता आ है और पीजयोईलेक्ट tractor के अपोरडिंग उसके अंदर पीजयोईलेक्ट right觉 क declarants पाये जाते है तो यहाँ पे जो यह तीन एरे हैं यह किस्प के बेस पे हैं जो आपके ट्रांसजूसर के अंदर पीज्यो एलेक्ट्रिक किस्टल्स होते हैं उनके अरेंजमेंट के बेसिस पे हमने ट्रांसजूसर को तीन बेसिक पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया है फर्स्ट अगर अपन बात करें linear की तो linear के अंदर क्या होता है कि जो आपके piezoelectric crystals है वो एक line और एक sequence के अंदर arrange होता है वहाँ पर ठीक है और वो एक scale line beam या फिर आप बात करें FOV field of view की तो वो rectangular और parallelogram like provide होता है वहाँ पर ठीक है दूसरा अपन बात करते है अपना जो phased area है phased area के अंदर क्या होता है कि piezoelectric crystals इस type से arrange होते है या फिर ऐसे piezoelectric crystals होते हैं वो खुद जो piezoelectric crystals है वो as a transducer behave करते है यहाँ ठीक है और यहाँ पर क्या होता है कि उनको energize करने की systematic order होता है means कि अपन एक जो आपका crystal energize होता है उसके बाद में दूसरे crystal को energize करने के बीच में एक time gap होता है यहाँ ठीक है उसके according यह energize किये जाते है फिर phased जो array है इसको भी अंबर ने further आगे divide किया था वो depend करता है कि कौन से body part के अंदर अपन apply कर रहे है ठीक है और जो आपका last था वो था annular array annular array यह बताता है कि इसके अंदर जो piezoelectric crystals होते है उनका arrangement concentric circles टाइप में होता है ठीक है जो आपकी ultrasound की beam आपको provide होती है वो किस में होती है एक circle beam में circle के type में आपको provide होती है यहां पर ठीक है तो यह तीन आपके normally array थे transducer array थे जिसके अंदर हम ने detail में discuss कर लिया था आज हम आगे जो next topic start करने जा रहे हैं वो अपना है mechanism of USG mechanism से हम यहां पर क्या समझेंगे कि आपकी जो ultrasonography है वो किस तरीके से work करती है क्या उसका mechanism है या फिर इसको अपन working भी बोल सकते है ultrasonography की working कैसे है ठीक है तो working के अंदर वैसे देखा जाए तो अपन अभी तक समझ गए होंगे कि कैसे आपका transducer work करता है कैसे images बनती है वही सब चीज है बस यहां पर थोड़ा सा अपन जो image बनती है उसके बारे में थोड़ा सा detail में discuss करेंगे ठीक है सबसे पहले आपन बात करते है कि ultrasound produce कैसे होगी वहां पर ठीक है बई image आपको बनानी है वहां पर तो उसके लिए आपको पता है कि ultrasonography के अंदर ultrasound waves चाहिएगी तो उसके लिए क्या करता है कि जो आपका computer है वो क्या करता है जो आपके transducer के piezoelectric crystals है उनको क्या करेगा electrical signals प्रोवाइड करेगा सबसे पहले ठीक है when the piezoelectric crystal gets the electrical energy जैसे आपके piezoelectric crystals को electrical energy मिलेगी it emits mechanical waves और sound waves आपका transducer क्या करेगा या तो mechanical waves या फिर sound waves को emits करेगा ठीक है and when the outer surface of the transducer comes in with contact with the patient's skin that means क्या हूआ सबसे पहले आपके computer ने transducer के piezoelectric crystals को electrical signals प्रोवाइड की ठीक है अब वो transducer क्या करता है piezoelectric effect के उपर work करेगा और piezoelectric effect के according या फिर उसके base पे वो क्या करता है कि वो जो piezoelectric crystals है वो energized होंगे energized होने के बाद उनको जो electrical signals मिले है उनको किन में convert करेगा pressure waves में या फिर sound waves में convert कर दिया अब अपन क्या करेंगे कि जो आपका transducer है जिस body part का अपने को scan करना है या फिर जिस human body part के अपने को diagnosis scan करना है उस human body part के patient की skin को हम उस transducer को touch करेंगे ठीक है अब जैसा कि आपके component में मैंने आपको बताया था कि जो outer surface होती है जिसको अपन क्या बोलते है matching layer बोलते है यहाँ पे वही जो matching layer है वही क्या आती है आपकी patient की skin के contact के अंदर आती है ठीक है it allows the ultrasound to transmit into the sector the part of the patient's body to be scanned and the transmitted ultrasound beam interacts with the various part of the patient's body according to their acoustic impedance that means क्या हुआ कि जो आपके piezoelectric crystals है उन्होंने जो sound waves transmit की या फिज sound waves का production किया अब जो आपका transducer है उसके matching layer को आपने क्या क्या patient की skin के contact में ले आए अब matching layer के through होते हुए जो आपकी ultrasound waves है वो patient की body के अंदर enter करेंगी या फिर जैसा अपनने यहाँ पे लिखा transmitted into the sector sector का मतलब patient का वो body part जिसको आपको scan करना है ठीक है उसके अंदर वो enter करेंगी and the transmitted ultrasound beam जो ultrasound beam produce वी थी जो transmit होके आ रही है वो क्या करेंगी जैसे body part में अंदर enter करेंगी तो obvious सी बात है कि body part के अंदर अलग-अलग density के अलग-अलग organs आपको मिलेंगे ठीक है अलग-अलग tissues उनके अलग-अलग densities तो उनका जो acoustic impedance है उनके according वो ultrasound beam उन body part से interact करेंगी सबका acoustic impedance अलग-अलग होगा acoustic impedance के बारे में एक बार में फिर आपको बता देता हूँ acoustic impedance कोई भी material की वो property है जिसके according beam उससे interact करती है या फिर यह वो property है जो बताती है कि कैसे आपकी जो beam है वो उस material से interact करेगी ठीक है इसके बारे में हमने पहले पढ़ लिया था तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो आपकी ultrasound beam है वो अलग-अलग तरीके से interact करेगी interaction अपने साहँद आपको यहाँ दो तो तीन प्रकार का बड़ा था reflection, reflection and attenuation that means कि यहाँ पे body के density का according या फिर body के acoustic impedance के according वहाँ पे यह तीन प्रोसेस होंगी ठीक है reflection, reflection और attenuation ठीक है अब अपन बात करते है आगे क्या होगा thus an extent of incident ultrasound beam gets reflected back towards the transducer अब क्या होगा कुछ जो beam है वो वहाँ पे reflect हो जाएंगी तो जो reflect हो गई हो तो आगे की तरफ चली गई ठीक है attenuation का मतलब क्या था यहाँ पे absorption and scattering scattered हो गई कुछ कुछ absorb हो गई but एक वहाँ पे अपनने interaction पढ़ा था वारी ultrasound beam reflect होके वापिस आएंगी ठीक है with a reduced intensity और उनकी intensity आपको क्या मिलेगी यहाँ पे कम मिलेगी क्यों मिलेगी क्योंकि उनकी कुछ energy वाँपे क्या हो चुकी है loss हो चुकी है which will them detected by the transducer जिसको क्या करता है transducer दुबारा से detect करता है and converted into electrical signals which then sent to the computer ठीक है transducer क्या करेगा जो reflected beam आई है उसको detect करेगा detect करने के बाद जो आपनने piezoelectric effect की property पड़ी थी कि वो vice versa भी होता है that means कि वो sound waves को electrical signals में भी convert करता है यहाँ पे वो क्या करेगा piezoelectric crystal जितने भी है वो क्या करेंगे sound waves को electrical signals में convert करेंगे और फिर यह electrical signals कहां तक पहुचते हैं computer तक पहुचते है आया समझ में यहां तक normal सा अपना कि जो आपके probe है transducer है उसको electricity मिलती है electricity मिलने के बाद में वो वहाँ से आपके ultrasound beam produce करता है ultrasound beam patient की body के अंदर enter होती है अलग-अलग तरह के वहाँ पर interaction होते है जो reflection के अलावा जितने भी interaction है वहीं पर उनके energy loss हो जाती है बस एक आपका reflection बचता है reflected beam जो वापीस आती है उसको वो transducer क्या करता है detect करता है फिर उन sound waves को वो किस में convert करता है electrical signals में convert करता है और electrical signals में convert करने के बाद में वो उनको computer तक send करता है अब आगे क्या होता है computer के अंदर then computer alerts a grey shade to the reflected ultrasound beam and mix अब क्या करेगा computer के पास जो electrical signals वापीस आये थे ठीक है वो उनके according एक grey shade की image बनाता है ठीक है और फिर ये कुछ तीन प्रकार के आपकी image है या फिर तीन प्रकार के mood होते है mainly जिसके according आपको image provide होती है first आता आपका वो क्या बनाता है graph between the depth and eco intensities eco आपको बताया था मैंने जो reflected beam आती है उसको eco बोलते है तो जो beam आ रही है उसकी intensity कितनी है ठीक है वो और कितनी depth तक वो जाके आई थी ठीक है वो उन दोनों के बीच में graph बनाता है इस mode को आपन बोलते है a mode या फिर amplitude mode ठीक है दूसरा mode है यहाँ पे आपका m mode जिसको बोलते है motion mode motion mode में क्या होते है graph between the depth and time कितने time में आपकी जो reflected beam है इको वो वापीस आई है और कितनी depth तक गई है इन दोनों के बीच में जो graph बनता है उसको बोलते है m mode या फिर motion mode थर्ड है यहाँ पे makes a 2D image according to the intensity of the reflected beam by giving it a bright grey shade जिसको बोलते है अपन B mode या फिर brightness mode brightness mode में क्या होते है कि आपका computer जो eco intensity एक bright grey shade की image प्रोवाइड कराता है आपको ठीक है जिस mode को अपन क्या बोलते है B mode बोलते है तो mail नहीं यहाँ पर जो आपका computer वो तीन mode पे चलता है एक होता है amplitude mode दूसरा होता है M mode जिसको अपन motion mode बोलते है B mode होता है brightness mode तीनो mode अपन अलग-अलग use करते है अलग-अलग body part की scanning के according जिस body part का अपने को scan करना है जिसकी जिस mode में अच्छी आपको diagnosis होगा वही mode अपन वहाँ पे use करते है ठीक है या फिर कहीं तीनो mode भी अपन use कर सकते है but A mode में क्या होता है depth and eco के बीच में बनता है B mode के अंदर आपकी bright जो grey shade बनती है image की ठीक है और जो आपका M mode है motion mode motion mode के अंदर depth and time के बीच में ठीक है अब यह जो तीन mode अपनने यहाँ पे पड़े है next topic अपना है इन तीन modes को detail के अंदर discuss करना ठीक है सबसे पहले अभी दुबारा से एक बार आपको discuss कर देता हूँ कि कैसे आपकी ultrasonography या फिर USG working करती है computer transducer को electrical signals provide करता है transducer उन electrical signals को sound waves में convert करता है sound waves आपकी patient की body के अंदर enter होती है वहाँ पे अलग-अलग acoustic impedance होने के कारण अलग-अलग interaction होता है फिर जो वापिस आपकी reflected beam आ रही है ठीक है वो reflected beam transducer detect करता है detect करने के बाद उनको electrical signals में convert करता है then वो electrical signals को computer तक send करता है ठीक है computer क्या करता है उन में से जैसे वो electrical signals को detect करने के बादे पास आते है उनकी intensities को detect करता है और 3 mode के अंदर आपको image provide करता है first आता है आपका amplitude mode जिसके अंदर depth और eco की intensity के बीच में graph बनता है ठीक है दूसरा आता है आपका M mode जिसके अंदर depth और time के बीच में graph बनता है और third आता है आपका brightness mode या फिर beam mode जिसके अंदर आपको grey shade या फिर bright grey shade की image provide होती है जो किस पर depend करती है eco की intensity पर depend करती है मतलब जो reflected beam आ रही है उसकी intensity के उपर depend करती है ठीक है अब अपन बात करते हैं अलग-अलग जो तीन mode है इनके बारे में detail में various modes of US operation of ultrasound can be done under various operative modes according to the application and requirement of the type of the sector to be scanned that means यह हुआ कि जो आपके ultrasound वो अलग-अलग भिन परकार के modes के अंदर work करती है अब यह depend करता है कि कौन से body part के अपन scanning कर रहे है उसके according अपन क्या करते है इन modes पर machine को work करवाते है ठीक है modes of ultrasound are following first आपका है A mode amplitude mode second आपका यहाँ पर है M mode motion mode third है B mode brightness mode ठीक है इनके बारे में अभी अपन detail में discuss करेंगे सबसे पहले अपन बात करते हैं सबसे पहले अपन बात करेंगे यहाँ पर A mode की amplitude mode ठीक है amplitude mode में क्या होता है वैसे अपने बात कर लिए amplitude mode की amplitude mode के अंदर graph बनता है किस के बीच में आपकी echo के intensity और depth के बीच में ठीक है उसे के बारे में अपन detail में discuss कर लेते है in an amplitude mode of ultrasound the probe is held in a stationary position in the direction of the interest direction of interest का मिंतलब है यहाँ पर कि जिस body part का आपको scanning करनी है फिर जिस body part की scanning आपको करने में interest ठीक है उसे की बात कर रहे हैं अपन तो यहाँ पर क्या होता है कि amplitude mode के अंदर जो आपका probe है probe को आप stationary that means fixed position के अंदर रखते हो ठीक है जब आप fixed position में यहाँ पर रखोगे तो वही जो process mechanism में अपने पड़ी थी वो होगी यहाँ पर आपनी ठीक है when a short duration pulse is sent into the sector of the patient यहाँ पर क्या होता है कि जो short duration छोटी duration की जो pulse हो ultra sound की जो beam है वो भेजी जाती है वो क्या करता है कि जो body part के अलग-अलग acoustic impedance के according वहाँ पर वो ultra sound beam या फिर वो pulse interact होती है normal सा अपना जो mechanism में अपने पड़ा था वही चीज़े हो रही है यहाँ पर main चीज़ के है कि जब अपन amplitude mode की scanning करेंगे तब अपन ultra sound के probe को stationary रखेंगे ठीक है stationary रखने के बाद में आपकी जो ultrasound waves है वो transmit होंगी अंदर और अलग-अलग जो आप पर interaction आपको देखने को मिलेगा Hence the beam is reflected back and generate an echo ठीक है जो आपकी reflected beam वो एक echo generate करती है Every echo gives a pulse to the transducer हर जो एक जो प्रतेक जो echo होगी है आपे वो क्या करेगी Transducer को pulse provide कराएगी मतलब signals provide कराएगी Which generate a voltage signal जो क्या करते है voltage signal को generate करते है For that respective echo intensity जो आपको intensity मिल रही है उसी के respective में वो क्या करती है आपकी voltage signals generate करती है ठीक है and then these signals send to the computer फिर क्या किया जाता है ये signals computer को send किया जाते है which makes a graph जो क्या करता है एक graph बनाता है computer किसके बीच में echo intensity and depth of the organ organ की depth और echo intensity के बीच में एक graph बनाता है जिससे अपने को diagnosis के अंदर help होती है यहाँ ठीक है तो normal सा जो आपका A mode बहुत easy है कुछ नहीं करना है यहाँ पे आपका जो ultrasound का transducer है probe है stationary position में रखना है फिर जो आपका main mechanism है उसी तरीके से वो काम करेगा ultrasound की beam है वो आपके transmit होगी patient की body के अंदर enter होगी reflect होके आएगी voltage signals आपके generate होगे ठीक है और computer क्या करेगा उन signals के according एक graph आपको provide कर देगा ठीक है अब यहां पर आप graph में भी देख सकते हो ऐसा graph एक normal आपको provide होता है एक तरफ आपकी जो vertical access होती है उसके अंदर आपके eco intensity होती है और depth के जो आपकी horizontal access होती है उसके उपर अपन depth को denote करते है that means computer denote करता है यहां पर ठीक है eye के disorders के बारे में अपन diagnosis करेंगे that means ophthalmology के अंदर आपका A mode काम में लिया जाता है मतलब कोई भी eye, आँख का अगर आपने को diagnosis करना है ultrasound की help से तो वहाँ पर अपन A mode use करेंगे second आपका है eco cardiography eco cardiography के मैंने आपको पहले बता दिया था यहां पर क्या होता है ultrasound waves की साहता से अपन heart के बारे में diagnosis करते है ठीक है third midline displacement of the brain जो brain की जो midline है उसका अगर कई बार displacement हो जाता है तो उसका जो diagnosis करना उसके अंदर भी अपन A mode काम में लेते है ठीक है अब अपन बात करेंगे अपने next mode की Now we will discuss about the second mode which is known as motion mode या फिर M mode M mode के बारे में अपने discuss कर लेते हैं यहां पर क्या होता time और depth के बीच में graph मनाता है computer same चीजे होंगी in the motion mode the ultrasound beam is sent into the anatomical sector of the patient and then this ultrasound beam interacts with the various tissues and gets converted into eco जो अपने mechanism में पड़ी जो अपने A mode में पड़ी वही यहां पर होगा M mode के अंदर के आपका जो computer है वो electrical signals provide करेगा transducer को transducer उसमें से ultrasound waves को transmit करेगा ultrasound waves आपकी patient की जो anatomical sector है जो body part आपको scan करना है उसके अंदर enter करेंगी enter करने के बाद में वहां पे अलग-अलग acoustic impedance के according वहां पे अलग-अलग प्रकार का interaction होगा ठीक है और interaction होने के बाद में वहां से आपको eco provide होगी that means reflected us beam आपको मिलेगी ठीक है when these eco signals receives by the transducer appropriate voltage pulse will be generated ठीक है जैसे ही eco signals transducer को provide होगे receives होगे ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है अब transducer क्या करेगा उस जो ultrasound beam आपको मिली है reflected होके आईए उसको voltage pulse के अंदर convert कर देगा और वहां पे आपको voltage pulse generate होते वे मिलेंगे ठीक है when these electrical pulse send to the computer it converts into a series of dots अब यहां पे M mode में क्या होते है कि जैसे वो electrical signals computer को मिलते है computer उन electrical signals को dots के अंदर convert कर देता है ठीक है the brightness of these dots depend upon the eco intensity जो dots उसने convert की है या फिर जो dots उसने provide की है आपको उन dots की brightness ठीक है किस पर depend करती है eco की intensity पर depend करती है जिस प्रकार से आपकी eco की intensity होगी उसी प्रकार से वो computer उनको brightness provide करेगा ठीक है and also various echoes are sent during a time duration to see in the change of position that anatomical structure ठीक अब क्या होगा वहाँ पर जो आपकी जो anatomical structure है उसके अंदर अगर कुछ changes होगा तो जो आपको eco intensity और provide होगी उनकी intensities के अंदर क्या होगा changes आएगा वहाँ ठीक है computer क्या करता है उन changes को detect करता है और उनको changes को detect करके क्या करता है आपके motion mode की picture प्रोवाइड कराता है image प्रोवाइड करता है अब वो motion mode में करता है क्या है this mode displays time on the horizontal axis and depth on vertical axis इसमें क्या होता है vertical axis में depth होती है और time होता है horizontal axis में that means क्या होगा यहाँ पर time अपन ने क्यों लिया क्योंकि अपन यहाँ पर comparison करेंगी time के according कैसे उस anatomical structure के motion में movement आ रहा है या फिर change आ ठीक है तो that means कोई भी body की structure है जिसके movement के बारे में अगर अपने को diagnosis करना है तो वहाँ पर अपन क्या करेंगे M mode काम में लेंगे motion mode काम में लेंगे और motion mode में होता है echo की intensity आती है उनके according gray dots आती है body part के अंदर changes होंगे तो intensity की change हो जाएगी echo की और जैसे intensity change होगी तो उसके according आपको अलग image मिलेगी तो यहाँ पर अपन क्या करते है time और depth के बीच में graph बना देते है जिसके according उस anatomical body structure या फिर body organ की motion के बारे में अपने को यहाँ पर पता चलता है ठीक है तो mainly जो अपना application की बात करे motion mode नाम समझ मेरा motion को diagnose करने के लिए काम मिलिया जाता है movement को diagnose करने के लिए यहाँ पर यह काम मिलिया जाता है this mode has limited role in imaging imaging इंदर इसका role ज़्यादव वैसे है नि mostly this mode has a clinical application to evaluate cardiac valve motion ज्यादा तर इसको अपना किसमे काम लेते है जो अपने cardiac valve है heart के जो valve है उनके motions को evaluate करने के लिए diagnose करने के लिए इसके uses है ecocardiography cardiac valve motion systolic and systolic motion systolic ओidiastolic जो motions हो रहे है उनके बाइपे लिए diagnose करना जो hurt के valve है उनके motion के बाइपे diagnose करना होता है क्या इसके अंदर echo होती है आपकी echo आती है dots बनाता है computer उनको brightness provide करता है according to the echo intensity फिर थोड़े time के बाद जैसे दूसरी echoes आती है तो जो आपका patient की जो body है या फिर organize इसके अंदर movement होगे तो obviously बात अब echo की intensity है उसके इंदर भी movement आएगा यहां पर और जो आपकी echo की intensity के अं चल रहे हैं उनकी brightness भी अलग होगी और आपको computer एक graph provide करता है depth और time के बीच में जिससे अपने को motions के बारे में पता चल जाता है next we will discuss about the third and last mode of the US जिसके अंदर अपना third है brightness mode बी mode जो सबसे ज़्यादा काम मिलिया जाता है normal आप जो आपने practical life के अंदर US की जो amazing देखते हो जिसमें आपको body organ की images देखती है वो आपका mode brightness mode ही होता है now we will discuss about the brightness mode of the ultrasonography or USG brightness mode में क्या हता है that means B mode in the B mode scanning two dimensional anatomical slice will be displayed into the computer screen ठीक है जो आपका A mode था और M mode था उसके अंदर आपको graph provide वे थे ठीक है but जो आपका brightness mode होता है या फिर B mode होता है इसके अंदर anatomical slice मतलब यहाँ पे आपको image provide होगी ठीक है body organ की आपको यहाँ पे image provide होगी computer screen के ओपट ठीक है वही mechanism आपका transducer electrical signals को sound waves में convert करेगा sound waves body की इंदर enter करेंगी फिर वो reflect होके आएंगी अब यहाँ पे क्या होता है कि जो reflected beam आ रही है ठीक है उनको receive करने के लिए आपको transducer को back की तरफ shift करना पड़ता है ठीक है पहले आप क्या करते हो transducer को जो आपके anatomical structure है उसके उपर आप scanning के लिए उसको place कर देते हो then जैसे आप उनके ultrasound on करते हो आपके ultrasound beam अंदर जाती है फिर वो reflect होके आती है तो उनके लिए क्या करता है जो reflected beam आ रही है उनको record करने के लिए उनको receive करने के लिए उनको detect करने के लिए आपको transducer को back की तरफ move करना पड़ेगा back की तरफ swipe करना पड़ेगा ताकि आप reflected echoes को receive कर सको according to the echo intensity computer alerts a specific gray color shade to the echo from the gray scanning अब यहाँ पर computer क्या करता है gray scanning के according और आपकी जो echo आ रही है जो reflected US beam आ रही है उसकी intensity के according gray color की shade प्रोवाइड करता है मतलब gray color की image प्रोवाइड करता है और उस image से अपने को जो आपका body organ है उसके diagnosis के बारे में पता चलता है that means brightness mode में आपको image प्रोवाइड होगी ना कि आपको यहाँ पर कोई graph प्रोवाइड होगा ठीक है जबकि A mode और जब आपका M mode था उनके अंदर आपको graph प्रोवाइड होता है but brightness mode के अंदर आपको gray color की image प्रोवाइड की जाती है ठीक है 1000s of such echos are analyzed by the computer and gives them differential brightness of gray color according to their intensity and makes a 2D image of body part क्या होता है यहाँ पर कि हजारो जो echos है वो आती है सबके intensity is अलग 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 intensity के according computer अलग अलग gray color की brightness उनको प्रोवाइड कराता है और फिर एक 2D image बनाता है उस body part की ठीक है यूज इसका सबसे ज़्यादा है B mode है वेरी यूज अप्लिकेशन इन diagnostic ultrasound because it describe the tissue characteristics and very important and useful in abdominal studies to detect various pathologies of the organ B mode के अंदर अपने को क्या होता है image प्रोवाइड होती है तो obvious ही बात है इसका application सबसे ज़्यादा है diagnostic के अंदर it describe the tissue characteristics यहाँ पर आपको image प्रोवाइड होगी तो tissue के characteristics उसके बारे में भी अपने को जो diagnosis या फिर useful information वो provide कराता है ठीक है and very important and useful in abdominal studies ज्यादा तर जितनी भी abdominal studies होती है उसके अंदर अपन brightness mode ही काम में लेते है to detect various pathologies of the organ organ की अलग-अलग pathologies को detect करने के लिए ठीक है तो यहाँ पर आज अपने पड़ा mechanism mechanism के अंदर अपने तीन mode पड़े है तीन mode के according आपके जो ultrasound है यह फिर ultrasonography है उसके अंदर imaging की जाती है तीन mode होग है अपने A mode, M mode and B mode और इसका जो main mechanism है वो simple है एकदम simple electrical signals then आपकी converted into the sound waves sound waves reflect होके आती है, detect होती है दुबारा से electrical signals में convert होती है और computer उनके according इन तीन modes के according आपको image provide करा देते हैं ओके, thank you झाल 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 झाल